अब आगे बढ़ते हैं। Delhi के Vijay Chowk इलाके के पास है संसद भवन, राष्ट्रपति भवन और सरकार के मंत्रालय। इतनी सुरक्षित जगह पर आज सुबह से एक Nilgai घूम रही थी। Nilgai सड़क और पार्क में उछल कूद कर रही थी। इसी चक्कर में पुलिस वैन से टकराकर जख्मी हो गई। करीब पांच घंटे तक Nilgai यूं ही घूमती रही। अब जाकर वन विभाग की टीम Nilgai को ले जाने पहुंची है। आप देख सकते हैं ये Nilgai वहां पर घूम रही थी Vijay Chowk के आसपास। सरकार के तमाम महत्वपूर्ण प्रतिष्ठान यहां आसपास में हैं।
देश का सबसे बड़ा वीआईपी जोन है ये Vijay Chowk और इसी Vijay Chowk में पिछले एक घंटे से एक नील गाय ने मचा रखा है कहर। करीबन नौ बजे के करीब यहाँ पे एक Nilgai दिखी थी और ये पेड़ के नीचे जो ये बैठी है ये वही Nilgai है जो इस इलाके में दिखी गई थी। वैसे ये जो इलाका है पूरा पीछे राष्ट्रपति भवन है, उसके सामने ठीक नॉर्थ ब्लॉक और साउथ ब्लॉक ये सरकार के बहुत ही अहम दफ्तर है और ये पूरा जो इलाका है ये बहुत ही वीआईपी जोन है, देश का सबसे बड़ा सिक्योरिटी जोन इसको कहा जा, जा, जा सकता है। लेकिन इसमें एक नील गाय दिखी है और वहाँ पे एक जो पीसीआर वैन है उसको भी इस, इस Nilgai ने जो है थोड़ा सा डैमेज करके रखा है, लेकिन उसके बावजूद भी अभी अभी तक इसको काबू में नहीं कर पाए हैं यहाँ की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो है। पुलिस यहाँ पे पहुँच गई है मौके पर, लेकिन पुलिस का कहना है कि वो Nilgai को यहाँ पे ट्रेस नहीं कर सकते, उसको कुछ आ, मतलब जो पकड़ना है ये चीज़ें तो वाइल्ड लाइफ को करनी है। लेकिन एक घंटा हो गया, एक घंटे के बावजूद भी यहाँ पे अभी वाइल्ड लाइफ के कुछ अफसर या कोई टीम जो है वो यहाँ तक पहुँची नहीं है। वैसे तो Nilgai जंगलों में दिखी जाती है और झुंड में रहती है, लेकिन यहाँ पे वो कैसे आई इसके बारे में अभी यहाँ पे चर्चा हो रही है। ये पीछे जो राष्ट्रपति भवन है वहाँ पे कुछ जंग, जंगल झाड़ी है, शायद वहाँ पे वो रहती होगी और वहाँ से यहाँ तक पहुँची होगी, ऐसे कयास जो है वो लगाए जा रहे हैं।